हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। हम सभी अभी ठीक हैं। और यहाँ पर देखिए मॉर्निंग के साढ़े पाँच बज चुके हैं और आज डेट है अट्ठाईस जुलाई। सो जैसे कि अभी आप लोग देख रहे होंगे मेरे बच्चे दोनों सो रहे हैं और हम दोनों लोग बस उठ चुके हैं, मतलब सोकर जग गए हैं। और यहाँ पर मैंने पंखा जो है तो बंद कर दिया है क्योंकि ना मुझे लगानी है झाड़ू। तो जैसे कि मैं अभी जो फ़ैन चालू रहेगा और मैं झाड़ू लगाऊँगी तो फिर जो कचरा है वो तो अच्छे से मतलब निकल नहीं पाएगा रूम के बाहर, तो इस वजह से मैंने पंखे को बंद कर दिया है। और अभी यहाँ पर झाड़ू मेरी लग चुकी है तो पंखे को चालू कर देती हूँ क्योंकि ना अभी बारिश का मौसम है तो मच्छर बहुत ज़्यादा लगते हैं। सो दोस्तों आप सभी कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे, अपनी फैमिली के साथ होंगे। तो अभी देखिए मैंने पता है रूम में झाड़ू लगा दी थी, बाहर उड़न डाल दी थी। इसके बाद मैं फिर अपना मो, मोबाइल देखने लगी थी ना, तो यहाँ पर फिर टाइम ना छः बज चुके थे। आधा घंटा मैंने मोबाइल देखा तो छः ही बज गए थे। देखिए तो कितना तेज़ मतलब उजेला हो चुका है, छः बजे काफ़ी ज़्यादा उजेला हो जाता है। अभी मैंने जो है तो अंश को जगा दिया है, मैंने कहा उठो छः बज चुके हैं, स्कूल भी जाना है इसे। और इस इससे ना बुखार आ रहा है, तो ये शायद अभी रात में तो बुखार नहीं थी, पर पता नहीं उसे अगर जाना होगा तो आज चला जाएगा, नहीं फिर कल से तो जाना ही है। तो यहाँ पर मैंने झाड़ू लगा दी थी। इसके बाद देखिए मैंने बताया था ना, तो मैंने जगाया था, तो ये ना उठ करके यहाँ पर आकर के लेट गया है। और अभी ना लाइट भी कट चुकी है जैसे कि, और मैं यहाँ पर कर लेती हूँ पोछा। तो मैंने रूम में, किचन में दोनों जगह मैंने पोछा कर दिया है। इसके बाद मैं जो है तो यहाँ बरामदे में मेरे दोनों बरामदे रह गए थे, तो बस यहाँ पर मैं पोछा कर लेती हूँ। तो चलिए आप लोग इंजॉय करिए, थोड़ी देर बाद मिलूँगी आप। तो मैं उस वाले बरामदे में पोछा करके यहाँ पर आ गई थी, इस वाले बरामदे में पोछा करने के लिए, तो यहाँ पर कर देती हूँ। सो दोस्तों आप लोगों को मैं बताऊँ कि घर चाहे जैसा भी हो उसे साफ़ सुथरा रखो तो वो किसी महल से कम नहीं लगता, अपना घर अपना ही होता है ना। और अभी देखिए मैंने नहा लिया है और आ चुकी हूँ किचन में।
हेलो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हो बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो आप सभी को गुड मॉर्निंग। और अभी ना मॉर्निंग के आठ बज चुके हैं। सो बस मैंने आप लोगों से थोड़ा बातें कर लेती हूँ। और देखिए जैसे कि काफ़ी दिन से ब्लॉग नहीं आ रहे मेरे, तो थोड़ा मैं बता बता रही थी आप लोगों से, मैंने बताया था ना मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती थी, तो आज ठीक है, अब तो ठीक है। तो बस इस वजह से मैंने कहा अपने ब्लॉग बनाना शुरू कर दो। तो अभी ना मॉर्निंग के आठ बज चुके हैं, मैंने नहा लिया जैसे कि, और अभी बनाने जा रही हूँ नाश्ता। तो नाश्ता में मैंने कहा आज पोहा और चाय। तो दोस्तों, जो भी मेरे चैनल पे भाई बहन नहीं हुआ है सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और बस तो अभी जो है तो मैंने सारी तैयारियाँ कर ली हैं और कढ़ाई रख दी है गैस के ऊपर और चायदानी भी रख दी है चाय बनाने के लिए। पानी गर्म हो रहा है। तो चलिए फिर।
कढ़ाई गर्म हो गई थी तो तेल डाल दिया, एक साइड मैंने पानी रख दिया था, जैसे कि मैंने बताया था तो पानी थोड़ा गर्म हो गया, इसे ना मुझे पीना है तो मैंने ना इसे निकाल लिया और यहाँ पर जो है तो तेल गर्म हो रहा है तो इसमें मैं जब तक चाय में दूध पानी में जो है तो चाय पत्ती डाल देती हूँ। पता है काफ़ी दिन अगर ब्लॉग ना बनाओ ना तो फिर बोलने में मिस्टेक होती रहती है। तो यहाँ पर तेल जब तक गर्म हो रहा है, जब तक मैंने अदरक भी कूट करके डाल दी है और ये देखिए और इन्हें जो है तो थोड़ा रख देती हूँ और यहाँ पर मैंने जीरे डाल दिए हैं, कढ़ाई में तेल गर्म हो गया था और इसके बाद फिर मैं डालूँगी इसमें प्याज। तो यहाँ पर प्याज और हरी मिर्च वगैरह डाल दिए तो ये फ्राई वगैरह हो रही हैं, तब तक मैं यहाँ पर पोहा जो है तो निकाल लेती हूँ और इसमें ना थोड़ा पानी से मोह दूँगी। मतलब इसे ना गीला करना है और किसी कोई कोई ना धोकर बनाता है। मैं जो छुट्टा वाला पोहा आता है उसे धोकर के बनाती हूँ और ये जो मतलब पैकेट वाला है ना तो इसे ना पानी से, पानी में बस थोड़ा सा मोह लेती हूँ तो ये थोड़ा हल्का मुलायम हो जाता है। इसके बाद फिर यहाँ पर देखिए मसाले मेरे हल्दी, मिर्ची पिसी हुई डाली क्योंकि थोड़ा तीखा अच्छा लगता है और बस सब्ज़ी मसाला डाला थोड़ा सा। यहाँ पर चाय पत्ती मेरी पक गई है तो यहाँ पर ये मेरे मसाले हो गए, नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार और प्याज वगैरह तो वैसे भी हो गई थी तो यहाँ पर पोहा डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स करके चार पाँच मिनट तक भून लेंगे। और यहाँ पर देखिए मेरा पोहा बन चुका है, चाय की गैस भी ऑफ़ करनी है क्योंकि ना चाय भी पक चुकी है और मैं सभी को दे देती हूँ। और देखिए बच्चों को जल्दी भूख लगती है, आप लोग जैसे कि समझ सकते हैं जिनके घर में छोटे बच्चे होते हैं उन्हें जल्दी लगता है मतलब खाना पीना या नाश्ता कुछ भी दे दो।
सो, दोस्तों हम लोग जा रहे हैं नाश्ता करने के लिए और आप लोग भी आ जाइए नाश्ता करने के लिए। तो चलिए फिर।
सो अभी ना बच्चे मेरे जो है तो ब्रश कर रहे हैं, तब तक मैंने इनके लिए जो है तो पोहा लगा दिया है। और इसके बाद जो है तो नाश्ता वास्ता हो गया था मेरा तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ खाने की लंच की तैयारी। तो छोले मेरे थोड़ी से थे तो मैंने काले चने भी भिगो दिए थे तो अभी मैं इन्हें उबलने के लिए रख देती हूँ, तब तक मैं मसालों की भी तैयारी कर लूँगी। सो यहाँ पर छोले मेरे उबल गए थे तो और मसाले वगैरह मैंने पीस लिए हैं सिल में और यहाँ पर देखिए तेल गर्म हो गया था तो फिर जीरा और तेज़ पत्ता डाल दिया। ये है लहसुन, प्याज, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है जो मैंने सिल में ही पीसा है अलग से और एक साथ मैंने धनिया, मिर्ची, हल्दी, गरम मसाले खड़े जो है तो पीस लिए थे तो आप लोगों ने थाल में देखा ही होगा ये देखिए। तो प्याज को मैंने डाला था तो प्याज हो गई थी, इसके बाद फिर मैंने ये मसाले डाल दिए हैं और इन्हें अच्छे से भूनूँगी।
इन्हें अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ये देखिए अच्छे से चला देती हूँ और इनमें नमक भी डाल दूँगी स्वाद के अनुसार, क्योंकि हम लोग ना नमक थोड़ा ध्यान से डालते हैं और क्योंकि ना उबलने में भी छोले में डाला जाता है नमक तो इस वजह से थोड़ा ध्यान से ही डालेंगे, आप लोग भी ध्यान से ही डालते होंगे। और यहाँ पर एक टमाटर है जो मैंने कद्दूकस किया हुआ है और इसकी ना, इसे ना अच्छे से ग्रेट कर लो ना, फिर डालना तो इसका ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, सब्ज़ी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर मसाले अच्छे से हो गए थे, भुन गए थे तो यहाँ पर एक आलू जो मैंने बॉईल किया था तो ये काले चने के वजह से इसमें ना कलर आ गया है, काला काला सा हो गया था उबलने के साथ में। और तो ये देखिए तो मैंने आलू भी डाल दिया, इसके बाद जो है तो ये डाल देती हूँ चने और छोले दोनों साथ में ही हैं तो बस समझ लिए, समझिए छोले ही हैं। और ये डाला मैंने चाय पत्ती का पानी और इसमें थोड़ा सा पानी और देंगे। और ये देखिए तो मैंने गर्म पानी ही डाला है और यहाँ पर मैं रख रही हूँ चावल जो है तो पकने के लिए। और सब्ज़ी मेरी एक साइड पक रही है। सो दोस्तों, अगर बैकग्राउंड से आवाज़ आ रही हो तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। मेरा घर जैसे कि रोड से है तो बस बस आवाज़ें तो आती ही रहती हैं, जैसे कि गाड़ी वाहन चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने चावल रख दिए हैं अभी मैं एक साइड आटा लगा लेती हूँ, तब तक मेरी सब्ज़ी भी पक रही है। और ये देखिए, और बच्चे ना मेरे सामने ना गेट में झूला झूल रहे हैं। आ, ये देखिए तो अभी ना ये अंश पता नहीं क्या कर रहा था, मुझे लगता है अभी ना ये रूम में थे हाँ मोबाइल चला रहे थे, सॉरी कभी कभी ना याद नहीं रहती। तो अभी आप लोग देख सकते हैं सामने आकृति झूला में ही बैठी हैं, थोड़ा सा आप लोगों को देख रहा दिख रहा होगा। और देखिए ज़्यादा तेज़ रोशनी आ गई है बाहर से तो फिर यहाँ का कैमरा फोकस ही नहीं कर रहा है। तो मैंने आटा लगा के रख दिया, हाथ भी धुल लिए हैं और बस इसे जो है तो ढक दूँगी आटा को। और तब तक ये सेट होगा, तब तक ये थोड़ा यहाँ पर किचन में थोड़ा कचरा फैल गया है तो बस यहाँ पर झाड़ू लगा देंगे। तो सब्ज़ी में जो है तो थोड़ा मेरी पक गई है आधी और यहाँ पर मैं छोला मसाला डाल देती हूँ और इसे एक दो मिनट तक धीमी आंच में और पका लूँगी। और ये देखिए, और थोड़ी मैंने पतली ही बनाई है क्योंकि ना ये जो अंश के पापा हैं ना तो ये ना थोड़ा पतली ही सब्ज़ी पसंद करते हैं। इसके बाद जो है तो मैं अभी यहाँ पर जब तक मेरे चावल हो रहे हैं, आटा मैंने लगा के रख दिया था तो फिर मैंने कहा ये इतने सारे बर्तन हैं, नाश्ता के भी हैं और सब्ज़ी वगैरह के भी हैं तो फिर मैं ये सारे बर्तन भी धुल लेती हूँ और इसके बाद फिर मैं रोटियाँ बनाऊँगी। और नाश्ता होने के बाद फिर किसी ने मतलब इतनी जल्दी भूख भी नहीं लगती है तो बस। और अभी जो है तो पानी भी भरना है पीने वाला, क्योंकि पानी भी नहीं है और ये कपड़े
ना होती ना तो कोई दुनिया पास ना होती।
दोस्तों, झूला भी झूल रहा है अंश और यहाँ पर हो रही होते इससे बारिश। रुको अंश, लग जाएगा मेरे। तो ये देखिए, बहुत तेज़ी से बारिश हो रही है।
आप लोग देख पा रहे हो शायद।
सो, दोस्तों देखिए कितनी तेज़ी से बारिश आई हुई है और यहाँ पर मैंने बच्चों के लिए झूला लगाया है जैसे कि सावन है। हम लोग तो झूल नहीं पाते हैं तो कम से कम बच्चे तो मतलब इस मौसम इस महीने का लुत्फ़ उठाएँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने इनके लिए ना गेट पर ही झूला घाल दिया है।
तो अभी देखिए और बारिश हो रही है जैसे कि मैंने आप लोगों को दिखाया था। तो यहाँ पर मैंने फ़्लिपकार्ट से ये ऑर्डर की थी क्या ये अंश की टी शर्ट है। तो इसे मैं अभी आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाती हूँ कि मतलब ये किस तरह की है। और वैसे तो मैं दो तीन चीज़ मंगा चुकी हूँ काफ़ी चीज़ तो अच्छा सामान आता है फ़्लिपकार्ट से तो बस मुझे भी अच्छा लगता है तो बस ये देखिए। तो मैं अभी इसकी ना अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखा रही हूँ।
सो, अभी देखिए ये मैंने टी शर्ट खोली है और इसका ना अभी खोल के दिखाती हूँ कैसी है। और ये देखिए मैंने ना नौ से दस साल के बच्चे के लिए ऑर्डर की थी और अंश तो अभी आठ साल का पूरा हुआ है मुझे याद ही नहीं रहा। और कभी कभी ऐसा होता है जैसे आठ से नौ को नौ को मतलब सामान ऑर्डर करो ना तो वो फिर छोटा पड़ जाता है इस वजह से मैंने नौ से दस का किया तो ये ना टी शर्ट बहुत ज़्यादा बड़ी है और अंश के तो आ ही नहीं रही है तो अब इसे ना दोबारा वापसी करना पड़ेगा, रिटर्न करना पड़ेगा। सो आज का मेरा वीडियो यहीं तक है दोस्तों, अगर आप सभी को अच्छा लगे सो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना और इसे ना देखती हूँ मतलब वापसी करना पड़ेगा मुझे। तो कल मिलूँगी एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, स्वस्थ रहिए, सुखी रहिए और कल।